बहुत समय पहले की बात है किसी राज्य में एक राजा रानी थे राजा बहुत ही प्रजापालक था वहें खुशी-खुशी अपना राज सम्भालता था वहें अपनी रानी से बहुत प्यार करता था रानी भी राजा को पूर्ण सम्मान देती थी राजा अपनी रानी से इतना अधिक प्रेम और लगाव रगता था कि यदि वे एक पल भी रानी को नहीं देखते थे तो बेचैन हो जाते थे अगर रानी कुछ देर के लिए भी कहीं काम से भी चली जाती थी तो उने घबराहट होने लगती थी इसी तरीके से धीरे धीरे समय बदलता है रानी गर्ववती होती है और नौ महीने में एक पुत्री को जन्म देती है लेकिन पुत्री को जन्म देने के बाद ही रानी की मृत्यू हो जाती है जब ये समाचार राजा को मिलता है तो वे बहुत दुखी हो जाते है उन्हें रानी की मृत्यों का इतना दुख होता है कि वहे अपनी पुत्री को ही उसके लिए दोशी मानने लगते हैं कि इसी के कारण मेरी रानी मुझे छोड़ कर चली गई है और वो उससे इतनी नफरत करने लगते हैं कि उसे देखना भी पसंद नहीं करते वहे दाई से यहां तक कह देते हैं कि इसे मरवा दो मैं इसका मुख तक नहीं देखना चाहता इसी की वज़े से रानी मुझे से दूर हुई है ये तो कुलक्ष्मी है यह सब सुनकर दाई को उस बच्ची पर बहुत दया आती है वह सोचती है फूलों से भी कोमल इस राजकुमारी को राजा ने त्याग दिया इसमें भला इस नन्मी सी जान का क्या दोश है फिर दाई राजा से विंती करती है हे महाराज आप कुछ मत कीजिए मैं इस राजकुमारी को पालूंगी वह इस महल में रहेगी आप इतना बड़ा अनर्थ मत कीजिए दाई के समझाने पर राजा समझ गए राजा ने अपनी पुत्री को मारने का विचार छोड़ दिया और दाई उसका पालन पोशन करने लगी धीरे धीरे वैकन्या थोड़ी बड़ी होने लगती है अपने ही महल में रहकर वे दिन भर काम करती रहती थी जैसे कि वो राजा की नहीं बलकि किसी नौकर की बेटी हो राजा उसे दुतकारते रहते और उसे बिलकुल भी पसंद नहीं करते थे फिर राजा ने दूसरी शादी कर ली और दूसरी राणी महल में आ गई राजा इस रानी से भी बहुत प्यार करते थे धीरे धीरे समय बीता और इस रानी ने भी एक कन्या को जन्म दिया राजा अपनी इस पुत्री को पाकर बहुत खुश थे क्योंकि इसके जन्म लेने के बाद इसकी मा बिल्कुल सही सलामत थी राजा ने अपनी पुत्री का नाम लक्ष्मी रखा और अपनी पहली बेटी का नाम कुलक्ष्मी रखा था राजा की दोनों बेटियां महल में पलने बढ़ने लगी एक बेटी राजकुमारी की तरह और दूसरी बेटी नोकरानी की तरह रहती थी और इसी तरह समय निकलता रहता है राजा की दोनों बेटियां विवहा के योग्य हो जाती है एक बार की बात है कुलक्ष्मी बाहर सफाई कर रही थी तो वह कुछ सादू मात्माओं को पूजा पाट करते हुए और प्रवचन देते हुए देखती है उसे बहुत उत्सुकता होती है वह सारा काम छोड़कर वहाँ चली जाती है और वहाँ बैटकर प्रवचन, भजयन, कीर्टन सुनती है उसे वहाँ बहुत अच्छा लगता है अब तो वह हर रोज काम के बाद समय निकालकर वहाँ चली जाती थी जहाँ वे ज्ञान की बाते सुनती, कथा कहानी सुनती और पूजा पाड़ करती थी उससे वेहे भी बहुत ज्ञानी हो जाती है और वेहर रोज भगवान शिव को जल चड़ाती और मा पारवती और मा लक्षमी की पूजा करती थी एक बार राजा के मंत्रियों ने कहा हे महाराज आपकी पुत्री अब बड़ी हो गई है अब इसका विवहा कर देना चाहिए राजा ने कहा ठीक है मैं इसके बारे में रानी से बात करता हूँ राजा ने रानी से बात की तो रानी ने कहा महाराज अगर आपको कुलक्ष्मी के लिए लड़का देखना ही है तो अंधा लड़का देखना क्योंकि ये तो कूलक्ष्मी है जहां भी जाएगी उसका जीवन बर्बाद कर देगी तो क्या जरूरत है अच्छा घर देखने की अच्छे घर में जाएगी तो वहां भी बसा बसाया घर बर्बाद कर देगी इसे तो अच्छा है कि पहले से ही इसकी शादी अंधे, लंगडे, लूले या किसी गरीब से कर देए रानी का यह सुझाव राजा को अच्छा लगा राजा ने अपने पंडित से कहा कि वो जाए और कुलक्ष्मी के लिए कोई गरीब लड़का ढूंड कर ले आए इससे कुलक्ष्मी का विवहा करा दिया जाएगा पंडित वर ढूंडने के लिए निकल जाते है चलते चलते पंडित को एक भिकारिन दिखाई देती है उस भिकारिन का लड़का अंधा था पंडित ने सोचा यह रिष्टा अच्छा रहेगा और पंडित भिकारिन के पास गया और कहा क्या तुम अपने पुत्र का विवहा करना चाहोगी तो भीकारिन ने कहा पंडित जी मैं अपने पुत्र का विवा कैसे कर सकती हूँ ये तो अंधा है तो पंडित ने कहा देखो तुम्हारे पुत्र के लिए राजा की बेटी का रिष्टा आया है तुम्हारे तो भाग्ये ही खुल जाएंगे यह सुनकर बिकारिन खुश हो गई और अपने पुत्र का विवा करने के लिए तैयार हो गई फिर राजा अपनी बड़ी पुत्री का विवा उस अंधे लड़के से कर देते हैं कुछ दिनों बाद राजा अपनी छोटी बेटी का विभावी एक राज कुमार के साथ बड़ी धूमधाम से कर देते हैं, अब राजा की दौनों बेटियां अपने अपने सुस्राल चली जाती हैं, जब कुलक्ष्मी अपने सुस्राल पहुंचती है तो देखती है कि वहाँ तो कुछ भी नहीं है, खाना कैसे बनेगा, और फिर कुलक्षमी ने अपनी सास से कहा, सासुमा मेरी मा ने जो चावल खरद में दिये हैं, मैं उन्हें ही बना लेती हूँ, सास ने कहा ठीक है, और फिर कुलक्षमी ने चावल बना कर अपनी सास और पती को खिला दिये, और सावल इतने नहीं थे कि वह भी कहा सके, सुबह होती है, तो उसकी सास और पती दोनों भीक मांगने के लिए चले जाते हैं, शाम को जब दोनों वापस आते हैं, तो कुलक्षमी अपनी सास से कहती है, कि मा जी आप लोग भीक मांग कर लाते हैं, इतने से हमारा गुजारा न तो कुलक्षमी ने कहा, हाँ थोड़ी मुश्किल तो होगी, पर मैं कर लूँगी, आप किसी प्रकार की चिंता मत करिये, अगर आप गरीबी में जी रहे हो, तो मैं भी जी लूँगी, वैसे भी मुझे काम करने की आदत है, तब सास बोली, बहु, तुम इतनी गुडवान ह इतनी रूपवान हो, लेकिन मुझे यह समझ में नहीं आ रहा है कि तुम्हारे पिता ने तुम्हारा विवा मेरे घर में कैसे कर दिया, फिर अपनी सास से आग्या लेकर कुलक्षमी एक टोकरी में ककड़ी लेकर बेचने के लिए चल देती है, वह ककड़ी लेकर शिब मंद ककड़ियां बिक जाती हैं, सिर्फ दो ही बचती हैं, वह उन्हें भी बेचना चाहती है, तभी भगवान शेव और मापारवती वहां से घूमते हुए निकल कर जा रहे होते हैं, उन दौनों ने अपना असली बेच चुपा कर एक बूढ़े साधू और साध्वी के रूप म मापारवती ने कहा, प्रभूजी कितनी सुंदर ककड़ियां हैं, मेरी तो इन्हें खाने की इच्छा हो रही है, क्या हम ये ले सकते हैं, भगवान शेव ने मना कर दिया, और कहा, अगर हम इससे ककड़ियां लेंगे तो हमें उसे कुछ देना होगा, अब माता पारवती ने भूक लगी है, क्या तुम मुझे ये ककड़ियां खा सकती हो, लेकिन मेरे पास तुम्हें देने के लिए पैसे नहीं हैं, तब कुलक्ष्मी ने कहा, हे मा, आप तो मेरी मा के समान हैं, अगर आपको भूक लगी है, तो आप ये ककड़ियां खा सकती हो, मुझे पैसे नहीं करते हैं वह मुझे देखना भी पसंद नहीं करते मेरे पती अंधे हैं मेरी सास भीक मांगती है ये पास एक मा की कमी थी तो आप ही मेरी मा हैं आप प्यार से इस ककड़ी को खाएं आप आर्वती ने खुशी-खुशी वो फल खाया और कहा बेटी मैं बहुत दूर से आई हूँ, मेरे पैर बहुत दुख रहे हैं, क्या तुम मेरे पैर दबा दोगी, कुलक्ष्मी मा के पैर दबाती है, मा पार्वती वहीं सो जाती है, और उनको बहुत पसीना आ जाता है, तब कुलक्ष्मी ये देखती है, तो अपनी साड़ी के पल्लू से मा को हवा क अपार्वती यह सब देख रही थी, वे सोच रही थी कि कुलक्षमी कितनी अच्छी है, इसके दिल में कितनी ममता और दया है, और भगवान शिव इसकी परिक्षा लेते रहते हैं, वे मन ही मन भगवान शिव से कहती है, हे प्रभू यह तो बहुत अच्छी है, और तुम्हार भग्तिन भी है, आप इसकी परिक्षा लेना बंद कीजिए, और आप इसे धन्धान से संपन्न कर दीजिए, तो भगवान शिव ने कहा, देवी आप भी तो लक्षमी है, भवानी है, आपके पास भी तो सब कुछ है, तो क्यूं नहीं इस कुलक्षमी को आप ही धन्वान कर देती, तब मा पार्वती ने मा लक्षमी के साथ मिलकर कुलक्षमी को वर्दान दिया, और कहा कि बेटी तुम्हें क्या चाहिए, कुलक्षमी ने कहा मा मुझे कुछ नहीं चाहिए, फिर मा पार्वती ने एक मुठी विवूती कुलक्षमी को दी, और कहा इसको अपने घर जाना शाम को कुलक्षमी अपने घर आती है और अपनी सास को सारी बात बताती है तो सास कहती है बेटी यह तो बहुत अच्छी बात है अगर सादू महात्मा विवूती देते हैं तो उनका सम्मान करना चाहिए तुम इसको अच्छे से रख दो और वह अपने पती से पूछती है वह कहता है कि तुम इस विवूती को पुड़ा बकसे में और घर के चारो कोनों में हर जगे डाल दो पूरा घर पवित्र हो जाएगा लक्षमी ने ऐसा ही किया फिर वे सब खाना खाकर सो जाते हैं सुबे जब कुलक्षमी उठती है तो क्या देखती है कि उसकी जौपड बित रह जाती है वो कहती है बेटी है सब क्या है तो कुलक्षमी कहती है मा जी ये भगवान शिव और मा पारवती की कृपा है वह विभूत देने वाले साधू साधवी कोई और नहीं बलकि स्वेम मा पारवती और भगवान शिव ही थे मैं उन्हें पहचान नहीं सकी तब ह उसका पती आता है और कहता है देखो मेरी आँखे वापस आ गई हैं मैं देख सकता हूँ यह सब देखकर कुलक्ष्मी की आँखों में आशु आ जाते हैं और फिर दिल से भगवान शिव और मापार्वती को धन्यवाद करती है सब मिलकर भगवान शिव का मंदिर बनाते हैं और हरोच, भजन, कीर्टन तता सादू संतों को भूजन कराते हैं और गरीब बेबस लोगों की मदद किया करते हैं और इसी तरह वे अपना जीवन पिताने लगते हैं उधर कुलक्षमी के पिता धीरे धीरे गरीब होते जा रहे थे जब राजा को पता चला कि उनकी बेटी कुलक्षमी धन्वान हो गई है वे रानी बन गई है तो उन्हें अपनी गलती का पचतावा होता है और वे सोचते हैं कि मेरी ये बेटी तो लक्षमी थी कुलक्षमी नहीं मैंने ही इसे अपशगुनी समझ लिया था और उसका विवा एक अंधे लड़के से कर दिया था। उधर कुलक्ष्मी का पती कहता है कि हमने शिव मंदिर बनाया है तो मैं अपने सुस्राल नियोता देने जा रहा हूँ। तो कुलक्ष्मी के पती ने कहा मैं वही अंधा और गरीब हूँ जिसके साथ आपने अपनी पुत्री कुलक्ष्मी का विवा किया था। राजा बहुत शर्मिंदा होते हैं और सोचते हैं कि मेरी बेटी तो बहुत भाग्यवान है जहां जाती है बरकत करती है और मैंने उसका अपमान किया फिर राजा अपने दामाद से शमा मांगते हैं और अपनी बेटी को भी वहां बुला लेते हैं पहली बार राजा अपनी बेटी को हिरदय से लगाते हैं उसका सम्मान करते हैं और इस तरह कुलक्ष्मी फिर अपने पिता के घर आती जाती रहती है धीरे धीरे राजा भी तनवान हो जाते हैं और कुलक्षमी की छोटी बहन लक्षमी उसके ऐसे दिन फिरते हैं कि वो गरीब हो जाती है उसकी सास उसे लगातार ताने मारती है उसके घर लड़ाई जगड़े होने लगते हैं तेवे परिशान होकर अपने पिता के घर आ जाती है और अपने पिता से कहती है पिता जी मेरे घर में सब बरबाद हो गया है मेरी सास मुझे ताने मारती है घर में हमेशा कलेश बना रहता है उनका कहना है कि मेरे आने से वहां सब बरबाद हो गया है मैं क्या करूं ये सब बाते कुलक्षमी भी सुनती है तो वह अ उनका मंदिर बनवाओ, दान दक्षिना करो, गरीबों की मदद करो, जब ये सब करोगी तो तुम पर भी भगवान शिव और मा पारवती मा लक्ष्मी कृपा करेंगी, मेरे साथ भी यही हुआ था, अगर तुम ऐसा करोगी तो जरूर तुम्हारा भी भागे बदलेगा, लक् तुम्हारे घर में भी मा लक्ष्मी और मा पारवती का वास होगा, अपनी बेटी की ऐसी बाते सुनकर, राजा को बहुत बड़ी सीख मिलती है, लक्ष्मी भी भगवान शिव की पूजा पाठ करने लगती है, और धीरे धीरे वे धनवान हो जाती है, भगवान शिव की कृ जए मा पारवती